ये है जंगल जहाँ पर शिकारी जीव अपने आपको जीवित रखने के लिए दूसरों को अपना शिकार बनाते हैं यहाँ पर शिकार करने के सबके अपने अपने खास तरीके होते हैं कुछ पल भर में किसी की जान ले लेते हैं तो कुछ बेहद ही निर्दई तरीके से अपने शिकार को मारते हैं तो दोस्तो आज हम इस वीडियो में कुछ ऐसे पक्षियों को देखेंगे जिन्हें perfect killer कहना कुछ गलत नहीं होगा इस वीडियो के last में जिस पक्षि को दिखाया गया है उसके मारने का तरीका बहुत ही अनोखा है इसलिए दोस्तो इस वीडियो को पूरा देखियेगा जिन लोगों ने अभी तक इस चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया है वो लोग सबस्क्राइब कर लें अगर आप सब्सक्राइब नहीं करोगे, आपको आगическая आने व़ी विडियो नहीं मिलेगी पैरेग्राइन फालकन मजभूत छाती, मजभूत पैर, बेहदी खतनाग पंजेब, और लंबे पंक ये है पैरेग्राइन फालकन पेराग्राइन फालकन के नाम से जाना जाने वाला ये पक्ची ये पक्ची दुनिया में सबसे तेज रफ़तार के लिए जाना जाता है ये बाज के प्रजातियों में से एक है और जंगलों में इसका जीवन काल करीबं 17 वर्ष तक होता है मादा फालकन आकार में नर्स से ज़्यादा बड़ी होती है और इसके सरीर की लंबाई 13-23 इंच और पंखे की लंबाई 23-50 इंच तक ही होती है ये तेजी से गोता लगाने के लिए प्रसित है इन पर किये गए रिसर्च के मताबिक डाइविंग करते हुए इसकी रफ्तार करीब 300 किली मेटर प्रति घंटा की आँकी गई है असमान में उड़ते हुए कबूतर और अन पक्षियों को ये अपना शिकार बनाता है अपने शिकार को दबोचने के लिए फालकन दो तरे की रण नीती अपनाता है सबसे पहले ये अपने शिकार का पीछा करता है कई बार तो शिकार का पीछा करते हुए ये उसे दबोच लेता है अगर शिकार काफी तेजी से इधर उधर भागता है तब ये अपना दूसरा खतरनाक मेथट अपनाता है जिसे रैपिड स्टोक कहा जाता है इस तरह के अटेक में पहले तो फालकन काफी उचाई तक जाता है फिर धिरे धिरे अपने शिकार की तरह बढ़ने लगता है जैसे जैसे ये अपने शिकार की तरह बढ़ता है इसकी स्पीड भी बढ़ने लगती है ये रखतार इतनी जादा बढ़ जाती है कि फालकन की स्पी डाई से उसे 300 किलिमेटर प्रति घंटा हो जाती है इस वक्त ये स्पीड धरती पर मौझूद सभी जीवों से सबसे तेज होती है इस सुपर पावरे स्पीड के सामने फॉलकन का सिकार डिफेंसलेस हो जाता है और देखते ही देखते फॉलकन उसे अपने पंजों में दबोच लेता है इस तरह के अटैक से शिकार का बच पाना लगभग नामुंकिन हो जाता है गोल्डन इगल गोल्डन इगल दुनिया में सबसे बड़े सबसे तेज और बेहत खतरनाग पक्षियों में से एक है जहां इसके चमकदार सोने जैसे पंक इसके सीर और गरदन पर चमचामाते हैं वहीं इसकी सकतिसाली चोंच और मजबूत पंजे अपने शिकार करने का हुनर दिखाते हैं पैनी नजर और पैनी नाखुनों के कबिलित के साथ इस शिकारी का दबदबा जमीन और आस्मान दोनों पर है बहतरी नजर पैनी चौँच और ताकतवर नाखुनों वाला ये शिकारी एक्सपर्ट किलर हैं और खतनाग भी जो अपने शिकार को पांच किलूमेटर की दूरी से भी देख लेता है कभी कभी इन्हें बड़े इस्तंधारी जानवरों पर भी हमला करते हुए देखा गया है लेकिन गोल्डन इगल मुख तोर पर खरगोज, जहरीले सांप, मचली की लहदी और दूसरे मध्यमाकार के जीवों को ही अपने शिकार बनाता है इतना ही नई से बड़े जानवर जैसे बकरी लोमडी आदी के साथ साथ इंसानों पर भी हमला करते हुए देखा गया है जो देखने में बेहद ही डराबना होता है, गोल्डन इगल पहाड पर चरही बकरियों या पहाडी हिरनों का भी शिकार करता है पहाड पर चरही बकριयों को ये जरा भी अंदाजा नहीं होता कि आजमान से उनकी मौत आ रही है कई बार तो गोल्डन इगल इन भेड बक्रियों और हिर्नों को उठा कर भी ले जाते हैं और अगर अकार में बक्री ज़्यादा बड़ी होती है तो ये दूसरा तरीका अपनाती है यानि उन्हें पहाड से नीचे गिरा देना सबसे पहले तो ये अपने शिकार को पकड़ कर पहाड से नीचे गिरा देता है इतने उचाई से गिरने के बाद कोई भी जानवर जिंदा नहीं बच पाता और फिर सुरू होती है इस पक्षी की दावत श्राइक बर्ड अकार में छोटी और सुन्दर से दिखने वाली ये चिडिया असल में ये एक परफेक्ट किलर है जो अपने शिकार को शिकार करने के बाद तुरंत नहीं खाती उसे किसी पेड के कांटों में फसा कर उसे टांग देती है जब तक कि उसका शिकार सुखने ना लगी लेकिन ये चिडिया ऐसा करती क्यों है एक्चुली कई ऐसे जहरीले जीव हैं जिने डायरेक्ट खाने पर कोई भी पक्षी या जारवर बिमार पढ़ सकते हैं या फिर मर भी सकते हैं पर ऐसे खतनाक जीवों के जहर को निश्करिय करने के लिए ये पक्षी उन्हें काटों में फसा कर टांग देती है और जब इसके शिकार के टॉक्सिक केमिकल सूख जाते हैं और फिर तब ये चिडिया उसे खाना शुरू कर देती है इस चिडिया को कई बार कुछ ऐसे जीवों को टांकते हुए देखा गया है जो जहरीले नहीं होते हैं एक्चुली ये चिडिया कभी-कभी फीमेल चिडिया को लुभाने के लिए ऐसा करती है अपने शिकार को पकड़ने के बाद अपने खतनाक चोंच से उसकी गरदन या सिर्क को तोड़ देती है या फिर किसी काटे या काटेदार तारों पर भी लटका देती है एक बार अपने शिकार को इस तिर लटका देने के बाद ये चड़िया अपने शार्प चोंच से उससे टुकडे टुकडे में खाना शुरू कर देती है और लगभग 9 से 10 तिनों के अंदर अपने शिकार को पूरी तरीके से खा लेती है उतरी अमेरिका, इरोब, एशिया और अफरीका में इस टिडिया की 30 से अधिक प्रजाती पाई जाती है दोस्तों देखने में ये पक्ची भले ही निर्दई और खतनाग लगे लेकिन खुद को जिंदा रखने के लिए एक दूसरे को मारना ही जंगल का ये प्रकृति का नियम है दोस्तों इन में से आपको सबसे प्रफेक्ट किलर कौन सा लगा हमें कमेंट करके जरूर बताएं अब हम बात करते हैं अपने सबसे पसंदिदा जंगल एमेजोन की जंगल के बारे में कुद्रत का करिस्मा दुनिया का सबसे खतनाग जंगल सबसे दुल्लब जीवों का पसेरा यहां जीने के लिए संगर्स करना पड़ता है दुनिया का सबसे सुंदर और खतनाग जगे यह है एमेजोन का जंगल यह दुनिया का सबसे बड़ा जंगल है जिसका विस्तार दुनिया के सारे वर्षावनों से सबसे अधिक है यहां दुनिया के एक तिहाई जानवर पाय जाते है यहां ऐसे से तरीके की दुलब जी पाई जाते हैं जिसके बारे में हम सपने में भी नहीं सोच सकते एमेजोन नदी से जुड़ा ये जंगल साड़े पांच करोड साल पहले से अस्तित में आया था ये जंगल 5.5 मील इसको 8 मीटर में फैला हुआ है यानि कहें तो ये हमारे भारत से काफी बड़ा है इस जंगल में लगबग 390 मिलियन पीड़ हैं इतना ही नहीं यहां लगबग 10 मिलियन प्रजातियां पाई जाती हैं पूरी प्रिश्वी पर लगबग 20 प्रतिश्यत ऑक्सिजन का उतपादन अकेले एमेजोन के जंगल सही होता है यहां आदिवासियों के जंजातियां भी रहती है जो हमारे दुनिया से किसी भी प्रकार का संबंध नहीं रखती है एक अनुमान से यह पता चला है कि यहां 40 लाग से भी अधिक आदिवासी निवास करते हैं लेकिन इसका कोई ठोस सबूत आज तक हमें नहीं मिला है हम लोग सिरिफ उन अदिवासियों से अभी तक मिले हैं जो सिरिफ एमेजोन के जंगल के बॉर्डर पर रहते हैं जो हम से आसानी से घुल मिलकर बात भी करते हैं हमेजोन के जंगलों में इतने लंबे और घनी पेड है कि यहां सूरिक के प्रकास को जमीन पर पहुँचने में घंटो लग जाते हैं और कहीं कहीं तो दिन में ही अंधिरा होता है दोस्तो आप अगर गलती से यहां पर आ गए तो आपको वापस जाने का कोई भी रास्ता नहीं मिलेगा और वापस जाने की बात ही भूल जाएए क्योंकि इतने खतनाक जानवर या ऐसे जीव आपको मिल जाएंगे कि आपको पलक जपकते ही आपकी जान निकाल देंगे और आपको पता भी नी चलेगा कि आपकी जान निकल रही है यहां हजारों की संख्या में चीटी, मकडी और साफों की प्रिजातियां पाई जाती है हमिजोन की जंगलों में हजारों प्रकार के जड़ी बूटियां और आव इफेशनिये पीड़ है यहां जंगल हमारी दुनिया पर बहु कोवी असर दिखाता है विज्यान की माने तो अगर ग्लोबल वार्मिंग ऐसे ही बढ़ता रहा तो ऐसा समय आएगा कि प्रिथवी का सारा वातावरन खतम हो जाएगा लेकिन उस इस्तिती में हमेजोन की जंगल पर कोई खासा असर नहीं पड़ेगा यह लगभग वैसे कि वैसे ही रहेंगे इस जंगल में एक नदी बहती है उसका नाम हमेजोन रिवर है जो नील नदी के बाद दूसरी सबसे बड़ी नदी है जिसकी चोड़ाई 146 किलोमेटर के आसपास है इस नदी में इतने ज़्यादा खतनाग जीव पाय जाते है जिसकी कलबना आप सपने में भी नहीं कर सकते इस जंगल में ऐसे कई खतनाग साप रहते हैं जो इंसान को एकी बार में निकल सकते हैं लेकिन अमेजोन रेनफोरेस्ट हमारे जीनने के लिए बहुत जरूरी है इस जंगल में रहने वाले जानवरों से अनेको प्रकार की दवाईएं बनाई जाती है एक बारे इस जंगल में किसी विज़े से आग लग गई थी जिसे बुझाने के लिए तीन हफ्ते लग गए थे दोस्तो भारी मातरा में पेडों को नुकसान हुआ था और कई सारे जानवर भी जलकर राख हो गए थे इस अमेजोन के जंगल को प्रिथवी का फेपड़ा भी कहा जाता है यहां इतनी हरियाली और अक्सीजन पैदा होती है जो हमारे पूरी दुनिया के लिए काफी जाता फायदेमंद है दोस्तो अमेजोन के जंगल में कई सारे ऐसे खतनाक आदिवासी पाई जाते हैं जो आपको एक जटके में मौत की नीन सुला सकते हैं लेकिन दोस्तो ऐसा भी नहीं है कि हर अदिवासी जंजाती खतनाक होती है तो दोस्तो ऐसे ही हम आपको एक वीडियो दिखाते हैं जिसमें जिसमें आदिवासी रुमाज भरा डांस कर रहे है दोस्तो यह डांस आप देख रहे हो ये डांस देखकर आपको काफी अजीब लग रहा होगा लेकिन दोस्तों हर आदिवासी प्रजातियों का अपना रहेंसन और संस्क्रिटी होती है तो दोस्तों आज के लिए इतना ही अगर उडियो आपको पसंद आई हो तो प्लीज दोस्तों सब्सक्राइब जरूर करके जाना और लाइक तो जरूर करी देना मैं मिलता हम आपको अगली वीडियो में ओके बाए